Hi everyone, hope everybody is doing good. स्वागत है आप सबका एक और नई वीडियो में। Well, it is just it is not even 11 o'clock and एक और दिन जहां मेरा लॉस हिट हो चुका है एंड ये कंटिन्यूसली दूसरा दिन है जहां मेरा मॉर्निंग में ही लॉस हिट हो चुका है एंड अब आगे मैं कोई भी ट्रेड नहीं लेने वाला। Well guys, trust me on this, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है जब भी आप एक ऐसी लूजिंग स्ट्रीक में चल रहे होते हैं, जब आपके back to back losses hit हो रहे होते हैं, mentally it is very very frustrating and वो जो फीलिंग होती है ना वो एक्चुअली आप किसी को समझा नहीं सकते, किसी से शेयर नहीं कर सकते, but it is fine, it is all part of the business. तो सबसे पहले मैं आपको एक बार अपनी पोजीशन दिखा देता हूँ। ये मेरी पोजीशन है, इसको एक बार मैं रिफ्रेश कर देता हूँ। सो रिफ्रेश करके देखेंगे तो मैंने 43,900 का कॉल ऑप्शन सेल किया था एंड, uh, ये मैंने 180 क्वांटिटीज सेल की थी इसमें एंड मेरा आज का लॉस है 6760। वेल, वापस एक लॉस एंड ऑब्वियसली मैं भी इंसान हूँ, लॉस होता है तो काफ़ी ज़्यादा दुख होता है एंड अगर वो कंटिन्यूसली बार बार होता रहे तो वो उसमें थोड़ा और ज़्यादा दुख होता है। सो वेल, मेरा बहुत ज़्यादा सिंपल लॉजिक था क्यों मैंने ट्रेड लिया। सो मार्केट अपने एग्जैक्टली सीपीआर के ऊपर खुली थी, मार्केट कंटिन्यूसली फॉल करती है एंड सीपीआर का बहुत अच्छा सपोर्ट लेती है, लेकिन उसके बाद जो प्रीवियस डे हाई का लेवल है उस लेवल पे मार्केट बार बार रिजेक्शन दिखा रही थी। सो, पहली रिजेक्शन 10:10 पे मार्केट ने, अ, banknifty ने दिखाई है। उसके बाद जो दूसरी रिजेक्शन banknifty ने दिखाई है 10:20 की, उसके एग्जैक्टली एंड पे मैंने यहाँ पे अपना, अ, 43,900 का कॉल ऑप्शन सेल कर दिया था। वेल, यहाँ पे कुछ र-, अ, सो वेल, यहाँ पे कुछ सिंपल लॉजिक थे जिसकी वजह से मैंने यहाँ पे ट्रेड लिया। सबसे पहला लॉजिक था कि मार्केट प्रीवियस डे जो हाई है वहाँ पे कंटिन्यूसली रेसिस्टेंस ले रहा था। दूसरा लॉजिक है कि, अ, जो प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन है वो एक वर्जिन सीपीआर था एंड इसीलिए वर्जिन सीपीआर से मार्केट, अ, यहाँ से रिजेक्शन ले रही थी एंड इसीलिए इस लेवल से भी मार्केट ने रिजेक्शन लिया है एंड इसीलिए, अ, banknifty में इस लॉजिक के साथ मैंने ट्रेड किया था। एंड अगर मैं वहीं आपको nifty दिखाऊं 10:20 की कैंडल, सो 10:20 की कैंडल nifty भी अपने सीपीआर के नीचे चल रही थी। सो यहाँ पे ट्रेड लेने के लिए कुछ चीजें मेरे फेवर में थी, लेकिन कुछ चीजें मेरे अगेंस्ट भी थी, जिसको मैं बार-बार बताता हूँ कि जब भी आप लाइव मार्केट में ट्रेड करते हैं ना, सबसे बड़ी दिक्कत यही होती है कि आप सिर्फ पॉजिटिव, अ, जो चीजें हैं उनको उस पर ही फोकस करते हैं एंड जो नेगेटिव चीजें हैं जिनकी वजह से आपका एक्चुअली स्टॉप लॉस हिट हो सकता है वो सब चीजें आप नहीं देख पाते जब आप एक्चुअली मार्केट में आप सोच रहे हैं ट्रेड लेने का। सो आज एक और दिन वापस से मेरे साथ यही सेम चीज हुई, because जो नेगेटिव चीजें मैं उस पर इतना ज्यादा ध्यान नहीं दे पाया एंड अगर मैं वो भी सोच देन शायद मैं आज यहाँ पे ट्रेड लेता ही नहीं इस स्पॉट पे। वेल, बिकॉज ये जो आप 10:20 की कैंडल देखेंगे, ये इसने बहुत अच्छा सेटअप तो बनाया है, लेकिन उसके साथ साथ अगर आप कुछ नेगेटिव चीजें भी देखेंगे इमीडिएटली सीपीआर का सपोर्ट है। वेल, इतना इमीडिएटली यहाँ पे सपोर्ट है सीपीआर का, बिकॉज आप देखेंगे जस्ट 80 पॉइंट्स पे सीपीआर का सपोर्ट है एंड सीपीआर का बहुत अच्छे से सपोर्ट लिया है banknifty ने। इसका मतलब यहाँ पे मुझे ट्रेड नहीं लेना चाहिए था and now again once more I regret this decision कि मैंने यहाँ पे ट्रेड लिया।
उसके साथ साथ मैंने एक और गलती क्या की थी, मैंने कुछ ज़्यादा ही इन द मनी चला गया था बिकॉज मार्केट इस समय चल रही थी 43,980 एंड मैंने 43,900 का सेल किया था, सो काफ़ी ज़्यादा इन द मनी हो गया था वो। एंड ट्रेड लेने के बाद मुझे ऐसा लग रहा था कि हाँ यार मैंने थोड़ी सी गलती तो कर दी, बट वही है कि मेरा हाथ गया ही नहीं एग्जिट की तरफ एंड मैं अपनी पोजीशन एग्जिट नहीं कर पाया इमीडिएटली, जिसकी वजह से मुझे एक और दिन यहाँ पे लॉस हो गया। सो वेल, सो वेल आज के दिन भी मैं मार्केट को बिल्कुल भी ब्लेम नहीं कर सकता, मैं किसी और को ब्लेम नहीं कर सकता, ये सिर्फ मेरी ही गलती है एंड मेरे ही बेवकूफ़ बनने की वजह से आज मेरे को एक और दिन यहाँ पे लॉस हो गया। बिकॉज अगर एक्चुअली आप देखेंगे तो इस लेवल पे मुझे ट्रेड नहीं लेनी थी। सो आपको मैं एक और चीज दिखाता हूँ जो साबित करेगा कि मैंने ही बेवकूफ़ी की है एंड मुझे आप कमेंट सेक्शन में जरूर गालियां देना ताकि मैं आगे से ये गलती बिल्कुल भी ना रिपीट करूं। तो आप अगर ये मेरी नोट्स देखिए ना, ये मैं इसमें प्रॉपर जर्नल बनाता हूँ एंड लाइव मार्केट के टाइम पे जब भी मैं लाइव मार्केट में ट्रेड कर रहा हूँ तब उस समय ना जो भी मेरे पॉसिबल पैटर्न्स है वो मैं लिख लेता हूँ नोट्स में। सो अब इसमें मैं क्या करता हूँ, मैं दो कॉलम बना लेता हूँ जहाँ पे पहले कॉलम में लिखता हूँ कि जो भी पॉसिबल पैटर्न्स हैं आज के एंड दूसरे कॉलम में जो भी पॉसिबल पैटर्न नहीं बनेंगे आज। अब जो मैंने आज ट्रेड किया है ना, वो मैंने पॉसिबल पैटर्न जो नहीं बनने वाले उसमें मैंने वो डाला हुआ था एंड कायदे से मुझे आज ट्रेड नहीं लेना था, बट वही है कि मैं अपने इमोशंस को वापस से कंट्रोल नहीं कर पाया, मैं फोमो में आ गया एंड पता नहीं क्या ही हो गया <laughs> मेरे दिमाग को कि मैंने वापस से यहाँ पे ट्रेड ले ली। सो वेल मैंने बहुत बार बताया है वीडियोस में कि आपको सिर्फ पॉजिटिव साइड नहीं देखनी है, आपको नेगेटिव साइड्स भी देखनी है एंड मैं खुद ही समझाता हूँ ट्रेडर्स को एंड सो सो वेल मैं अपनी वीडियोस में खुद ही समझाता हूँ एंड मैं खुद ही वो रूल फॉलो नहीं कर पाया, इसलिए मुझे थोड़ा सा वेल uh, मुझे गुस्सा भी है ना, मुझे अपने ऊपर हंसी भी आ रही है कि मतलब क्या ही बेवकूफ़ चीज़ की है मैंने, बिकॉज यहाँ पे ट्रेड नहीं बन रही थी, बिकॉज मैंने अपनी जो जर्नल है उसमें भी लिखा हुआ था कि जो पॉसिबल पैटर्न नहीं बनने वाले आज, उसमें मैंने ये सेटअप डाला हुआ था। उसके बावजूद मैंने यहाँ पे मेरे को इमोशंस कंट्रोल नहीं हो पाए एंड इसीलिए मैंने यहाँ पे ट्रेड ले लिया एंड यहाँ पे मेरा लॉस हिट हो गया। जैसे ही मेरा लॉस हिट हुआ, मैं बिल्कुल भी आज वीडियो नहीं बनाने वाला था, बिल्कुल भी मेरा मूड नहीं था वीडियो बनाने का, बट देन मैंने सोचा नहीं यार वीडियो तो बनानी चाहिए and I have to be consistent in making video, इसीलिए कुछ भी हो, लॉस हो प्रॉफिट हो, it doesn't really matter, I will make the videos every day, ताकि अगर मैं खुद ही अपने रूल्स बार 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 ब्रेक कर रहा हूँ देन खुद ही मुझे शर्म आ जाएगी, बिकॉज मैं हर वीडियो में यही बता रहा हूँ कि मैंने अपने रूल्स ब्रेक किए, आज मैंने अपने रूल्स ब्रेक किए, कल मैंने अपने रूल्स ब्रेक किए, जिसकी वजह से मुझे थोड़ी सी शायद खुद ही शर्म आ जाए एंड एंड ताकि मैं अपने रूल्स फॉलो कर पाऊँ। गाइस रूल्स मैंने भी बनाए हैं, रूल्स सभी ट्रेडर्स बनाते हैं, बट दिक्कत वही है कि लाइव मार्केट में ना हम वो रूल्स फॉलो नहीं कर पाते, जिसकी वजह से ये कलेश हो जाता है फिर। तो वेल जो मेरी ट्रेड है उसको बहुत सारी चीजें हैं जो सपोर्ट कर रही थी, लेकिन उसके साथ साथ मैंने गलती यही की कि मैंने नेगेटिव चीजें नहीं देखी एंड नेगेटिव सबसे बड़ी चीज यही थी कि सीपीआर बहुत ज्यादा पास है एंड इसीलिए इमीडिएट अगर सीपीआर का सपोर्ट होता है मैं बिल्कुल भी ट्रेड नहीं लेता हूँ, बट पता नहीं मुझे मैंने क्यों ट्रेड ले ली जिसकी वजह से मेरा लॉस हिट हो गया।
बट क्या मैं यहाँ पे एक और गलती करूंगा, एक और नई ट्रेड लेके? वेल, बिल्कुल भी नहीं, बिकॉज अगर आप पैटर्न के हिसाब से देखेंगे जो 1050 की कैंडल है वो एक बहुत अच्छी बुलिश कैंडल बनी है, यहाँ से एक लॉन्ग की ट्रेड ली जा सकती है। बट यहाँ पे 1050 पे अगर आप देखेंगे nifty अपने एग्जैक्टली cpr के नीचे चल रही है एंड यहाँ पे बिल्कुल भी ट्रेड नहीं लेनी है। एंड मेरा तो ये सिंपल रूल है कि मैं दो ट्रेड नहीं लेता हूँ। सो, अगर मैं दो ट्रेड नहीं लेता हूँ एक दिन की एंड मेरा अगर पहली ट्रेड में लॉस हिट हो गया है, यहाँ पे मैं अब अपना वापस से सिस्टम क्लोज करूंगा एंड कल वापस आऊंगा एक फ्रेश ट्रेड के साथ, एक फ्रेश दिन के साथ। एंड आई होप कि अब मैं आगे अपने रूल्स ब्रेक ना करूं। लेकिन अगर मैं अपने रूल्स ब्रेक करता हूं एंड गाइस इसमें मुझे आपका भी सपोर्ट चाहिए कि अगर मैं अपने कोई भी वीडियो में रूल्स ब्रेक करता हूं एंड अगर मैं आपको वीडियो में बता रहा हूं कि मैंने अपने आज रूल ब्रेक किए हैं, मुझे प्लीज आप भर भर के गालियां दीजिए ताकि मैं वो गालियां एटलीस्ट सुन के मुझे थोड़ा बुरा लगे एंड फिर मैं अपने रूल्स को ब्रेक ना करूं। तो मुझे अपने ऊपर एक्चुअली बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है अभी, बिकॉज एक और दिन मैंने अपना रूल ब्रेक कर दिया। वेल, मैं ही समझा रहा हूँ वीडियो में कि आपको रूल ब्रेक नहीं करने एंड मैं ही बार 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 अपने रूल्स ब्रेक करता हूँ, which is really really bad. And long term में मुझे मालूम है ये बहुत ज़्यादा गलत है एंड बहुत ज़्यादा आपको हार्म कर सकता है अगर आप अपने रूल्स एकदम स्ट्रिक्टली फॉलो नहीं करते। तो इसलिए आज एक और दिन था जहां मैंने अपना एकदम क्लियरली रूल ब्रेक किया एंड जिसकी वजह से मेरा लॉस हिट हो गया है। मार्केट अगर आप गलती करेंगे मार्केट आपको इमीडिएटली पनिश कर देगी, मार्केट आपको कोई रहम नहीं करने वाली। ये मैं हूं या आप हो, कोई भी ट्रेडर हो, मार्केट किसी को भी रहम नहीं करती है। इसीलिए जो भी आप ट्रेड कर रहे हैं एकदम कॉशियस के साथ ट्रेड करिए एंड अपने रूल्स एकदम अच्छे से फॉलो करिए, बिकॉज लॉन्ग रन में सिर्फ रूल्स ही हैं जो आपको बचा सकते हैं, उसके अलावा आपको और कोई भी नहीं बचा सकता। So that's it for today guys, ये था आज की वीडियो के बारे में। वेल आई होप आपको वीडियो देखने में मजा आया हो एंड कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिला हो। गाइज बस एक ही इसमें आज इंपॉर्टेंट लर्निंग है कि कुछ भी हो जाए अपने रूल्स ब्रेक मत करिए, बिकॉज अगर आप मेरी तरह जैसे मैंने आज अपने रूल ब्रेक किए हैं, अगर आप वैसे अब रूल ब्रेक करेंगे देन मेरी तरह आप लॉस भी करेंगे। एंड मैं ये बिल्कुल नहीं चाहता कि जो आ, कि जिस फीलिंग से मैं अभी गुजर रहा हूँ, जो मुझे लॉसेज हो रहे हैं, वो फीलिंग किसी भी और को हो। It is really really bad. और इसके साथ साथ मेरी कोर्स की डिटेल ऑलरेडी आपको डिस्क्रिप्शन में एंड कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी। तो एंड्रॉइड यूजर्स प्ले स्टोर से harshith bhardwaj की ऐप डाउनलोड कर सकते हैं एंड जो iOS यूजर्स हैं वो माई इंस्टीट्यूट डाउनलोड कर सकते हैं। एक ORG कोड होता है dmvwwc, उसको डाल के आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं एंड मेरे कोर्स का कंटेंट देख सकते हैं। एंड अगर आपको वो कंटेंट वर्थ लगता है देन उसको आप बाय कर सकते हैं। So that's it for today and let's meet in the next video then.